Hello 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 my dear friend, स्वागत आपका, अभिनंदन आपका। अभी तक हम लोग जो हैं एक प्रकार से उदारवादी विचारधारा के साथ साथ एक प्रकार से जो है एक्सट्रीमिस्ट विचारधारा को भी हम लोगों ने एक प्रकार से यहाँ पर डिस्कशन किया था। और इस डिस्कशन के अंतर्गत परिशुद्ध जिसे डिस्कशन कहा जाता है उसको हमने इसमें रखने की जो है कोशिश की थी। और ये भी जो है ध्यान में रखा था कि किस तरह से 2005 की जो है एजुकेशन पॉलिसी को जो है इसके अंतर्गत एक प्रकार से रखा जाए ताकि वास्तविक ज्ञान का हम जो है प्राप्ति कर सकें। इसीलिए धीरे-धीरे करके हमने जो है गांधी जी के चंपारण के सत्याग्रह को सीखा था। और मैं आपसे ये बात करना चाहता हूँ, बड़ी गंभीरता से आपसे ये बात करना चाहता हूँ कि सत्याग्रह आपको समझना है, फिर चंपारण चलते रहेंगे, कोई समस्या की बात नहीं है। लेकिन पहले जो है आप साधक बनिए और उस साधक की साधना आपकी पवित्र होनी चाहिए। साधक अगर आप बनते हैं तो साधन की पवित्रता का नाम ही जो है और साध्यता की पवित्रता होना ही एक प्रकार से जो है सत्याग्रह कहलाता है। और ये जो सत्य का आग्रह था इतना पवित्र था मित्र कि अगर मैं आपको जो है एक प्रकार से ले चलूं अंतिम दौर पर जहां पर जो है सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ था और द्वितीय विश्व युद्ध में एक देश नहीं बल्कि जो है 1945 के बाद जो है तमाम देश एक प्रकार से अमर शंख जी, जय हिंद सर, जय हिंद आपको जी, अभिनंदन आपका अमर शंख जी। उस दौर में हमने आपसे बात कर ली थी कि एक प्रकार से परिशुद्ध जब जो है सेकंड वर्ल्ड वॉर आपका चल रहा था तो सेकंड वर्ल्ड वॉर में एक देश नहीं बल्कि कई देशों ने जो है आज़ादी की भूमिका को अदा किया था। उन्होंने भी आज़ादी के पवित्र जो स्नान था उसमें जो है डुबकी लगाई थी। तमाम प्रकार के देश थे। मैं धीरे-धीरे उन चीज़ों पर आऊँगा। फिर विचारणीय प्रश्न my dear ये हो जाता है कि क्या किसी व्यक्ति ने भारत को आज़ादी दिलाई या फिर उसमें हम सबका भी योगदान था? हम अक्सर जो है गंभीरता से जब मॉडर्न इंडिया को देखते हैं तो मॉडर्न इंडिया, आधुनिक भारत में हम देखते हैं कि उसमें भले ही हमारा जन्म हुआ हो या ना हुआ हो, लेकिन एक चीज़ तो आपको माननी पड़ेगी कि हमारे दादाजी ने उस समय महंगाई का दौर सहा होगा, और जब महंगाई का दौर उन्होंने सहा होगा तो निश्चित तौर से हमारी भी उस आज़ादी रूपी यज्ञ में आहुति रही होगी। तो यानी कि सभी का मिला जुला असर जो है इसमें रहा था। सिर्फ गांधी जी हों या आज़ाद हों या फिर नेहरू हों या फिर अन्य कोई व्यक्ति ये नहीं बोल सकता है कि मैंने जो है भारत को आज़ादी दिलाई। सभी लोगों का इसमें जो है योगदान रहा है। अगर आप जो है गंभीरता से इसको जो है एक प्रकार से सोच सकते हैं। ये Doon defence एकेडमी नहीं है अमर संघ जी, ये Doon defence career point है। आप टेंथ के बाद जो है ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं आप। हमारी आपसे अभी कांटेक्ट हो जाएगा, अपना नंबर आप सेंड कर दीजिए, आपसे तुरंत कांटेक्ट हो जाएगा टेक्निकल डिपार्टमेंट के द्वारा, मैनेजमेंट के द्वारा। आप नंबर अपना सेंड कर दीजिए, उसमें जो है आपको नंबर दिख भी रहे होंगे स्क्रीन पर, वहाँ से आप डिटेल कांटेक्ट जो है my dear ले सकते हैं। बिल्कुल एडमिशन आपका हो जाएगा, कोई चिंता की बात नहीं है। लेकिन ये Doon defence career point है my dear, Doon defence academy दूसरा संस्थान है, ये करियर पॉइंट है, Doon defence career point है। आप उस पर जो है कांटेक्ट कर सकते हैं या उनसे अभी बात आपकी जो है हो सकती है। चलिए, ऐसी कंडीशन में हम सब ने जो है एक प्रकार से जो है इस आज़ादी की यज्ञ में जो है अपनी आहुति को जो है एक प्रकार से इसमें जो है सम्मिलित किया था। तो my dear, हमने गांधीवादी चरण को, जिन गांधी जी का हम अनुपम दृश्य देखते हैं, तुलसीदास ने जो है रामचरित, रामचरित, हाँ जी, Doon defence का रामचरित मानस के अंतर्गत जो है कहा कि जैसी जिसकी सीरत है वो वैसी ही उसकी सूरत को देखता है। तो हम लोगों को कैसे जो है गांधी जी दिख रहे, हो सकता है कईयों को गुस्सा भी आ रहा हो, लेकिन इस दृश्य को आप देखिए कि जहां पर एक अर्धनग्न फकीर फ्रैंको मॉरिस जिसके बारे में कहते हैं कि जब एक अर्धनग्न फकीर जेम्स पैलेस की सीढ़ियों को चढ़ रहा था सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में, तो दृश्य बड़ा ही मनोहारी था। वो दृश्य इतना मनोहारी था कि बड़ा विहंगम सा दृश्य था।
1942 में 1942 के अंतर्गत जो है, जब हम इस चीज को देखते हैं, किस चीज को, क्विट इंडिया मूवमेंट को देखते हैं, तो उसका 8 अगस्त का उसका भाषण सुनना मित्रों, फिर मैं Kheda चंपारण उस पर आ जाऊंगा। 8 अगस्त को जब हम क्विट इंडिया मूवमेंट की जो है बात करते हैं, तो वैसी कंडीशन में पट्टाभी सीतारमैया गांधी जी के बारे में कहते हैं कि आज कभी उन्होंने लंबा चौड़ा भाषण नहीं दिया मित्र। जो चीज़ मैं गंभीरता से बोलता हूँ उसको आप गंभीरता से लीजिए, बाकी कोई बात नहीं, हंसी खुशी का माहौल रहता है, हल्का फुल्का मूवमेंट रखना चाहिए, सहज योग हमें करना चाहिए, इतना सहज योग करना चाहिए my dear friend कि आइंस्टाइन को जब थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, आप साइंस के भी बहुत सारे स्टूडेंट हमारे साथ जुड़े होंगे, आइंस्टाइन को जब जो है थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के बारे में पूछा गया था तो आइंस्टाइन को लोग बत-, पूछ रहे थे ये थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी क्या थी, तो आइंस्टाइन ने जानते हो क्या कहा? आइंस्टाइन ने कहा जब आप कोई मूवी देखते हो, जब आप किसी अच्छे व्यक्तित्व के साथ रहते हो तो आपका समय का पता नहीं चलता है, और जब आप कुछ बोरिंग सी चीज़ को देखते हो या बोरिंग सी मूवी देखते हो या फिर बोरिंग से व्यक्ति के साथ आप बैठते हो तो आपको समय को काटना काफ़ी जो है मुश्किल का भरा एक प्रकार से जो है हो जाया करता है। तो यही मेरी क्या थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है, यही मेरी सापेक्षता का क्या है एक प्रकार से जो है सिद्धांत है। तो my dear, हमें भी इन चीजों को इसी उससे जो है क्या करना पड़ेगा, एक प्रकार से जो है देखना पड़ेगा। तो हमने गांधी जी का सबसे पहला जो है चंपारण सत्याग्रह जो है पढ़ा था, जहां से गांधी जी, गांधी जी ने, मैंने आपको परसों एक दृश्य दिखाए थे, ये देखिए इन चित्रों को हमने आपको दर्शन दिए थे इन चित्रों के माध्यम से कि देखिए ये गांधी जी हैं, ये अर्धनग्न फकीर हैं, एक संत हैं जिनको फ्रैंको मॉरिस जो है अर्धनग्न फकीर कहते हैं। चंपारण सत्याग्रह के कुछ दृश्य हमने आपसे जो है बात की थी कि गांधी जी ने जो है चंपारण सत्याग्रह को किस प्रकार से जो है जिया था और कामयाब भी हुए थे। और उसके बाद गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने जो है इन्हें एक उपाधि दी थी, महात्मा की उपाधि। और my dear, अगर मैं आपसे एक बात करूं कि इनको अगर राष्ट्रपिता किसी के द्वारा कहा गया है, किसको? गांधी जी को अगर जो है राष्ट्रपिता किसी के द्वारा कहा गया है, तो जैसे जो है महात्मा शब्द जो है, ये महात्मा जो शब्द था, ये शब्द जो है रविंद्रनाथ टैगोर का था, रविंद्रनाथ टैगोर।
ये रविंद्रनाथ जो है टैगोर का था, महात्मा जिन्होंने जो है गांधी जी को बोला था। और राष्ट्रपिता आप जानते हैं कि राष्ट्रपिता इन्हें जो है किसके माध्यम से? नेताजी सुभाष चंद्र बोस के माध्यम से, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। और यहीं पर ध्यान में रखना, महात्मा गांधी को जो है, ये देखिए महात्मा गांधी को जो है रविंद्रनाथ टैगोर ने महात्मा कहा था, इसे नोट करना आप। और रविंद्रनाथ टैगोर को जो है क्या गुरुदेव किसने कहा था? महात्मा गांधी के द्वारा कहा गया था। यहां राष्ट्रपिता गांधी जी को जो है राष्ट्रपिता नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। और नेताजी यहां पर जो है किसको, सुभाष चंद्र बोस को किसने कहा था? हिटलर ने। हिटलर, हिटलर की ही आत्मकथा को नोट कीजिए, मीन कैंप के नाम से जो है इनकी आत्मकथा जानी जाती है हिटलर की। ये जर्मनी के जो है रूलर हुआ करते थे। तो जर्मनी के जो रूलर हुआ करते थे वो हिटलर महोदय थे, जिन्होंने सुभाष चंद्र बोस को जो है नेताजी का जो है टाइटल दिया था। और नेताजी ने किसको, गांधी जी को जो है राष्ट्रपिता कहकर जो है एक प्रकार से संबोधित किया था। तो जो जो मेरे मन में आती रहेंगी बातें, उपस्थित जो रहेंगी, बापूजी उनके प्यार का नाम था अमर संघ जी, बापूजी उनके प्यार का नाम था, चिंता मत कीजिए। बस दो टाइटल इनके ऑथेंटिक चलते हैं। वैसे थोड़ा आप जब क्वेश्चन पूछ ही रहे हैं तो राष्ट्र जो पिता है ये ऑफिशियल हमने इस पर आरटीआई वगैरह भी डाली है, राइट टू इंफॉर्मेशन भी डाली है कि भारत के राष्ट्रपिता कौन से हैं। तो आज आपने क्वेश्चन पूछ दिया है तो राष्ट्रपिता जो है कोई ऑथेंटिक अभी तक जो है ऑफिशियल ऑर्डर में नहीं है, इसको थोड़ा ध्यान में रखना। लेकिन सांकेतिक रूप से इनको राष्ट्रपिता कहते हैं। अगर आप आरटीआई राइट टू इंफॉर्मेशन अगर जो है भारतीय गजट में डालेंगे तो वहां पर कोई राष्ट्रपिता नहीं है। ये मैं आपको बारीक सी कड़ी बता रहा हूँ, क्योंकि जब आपने पूछ ही दिया कि बापू कौन कहा था, बापू उनको सामान्य रूप से बोलते थे, जैसे वृद्ध जन बोलते हैं, बूढ़े जी बोलते हैं, वैसे सामान्य रूप से बापूजी थे। लेकिन इनके दो ही नाम आते हैं, महात्मा इनका ऑथेंटिक नाम है और राष्ट्रपिता इनको जो है नेताजी ने जो है टाइटल दिया था। तो बापूजी कोई दिक्कत नहीं है, बाबू जगजीवन राम भी जो है अलग से हुआ करते थे, बापू शब्द किसी के द्वारा नहीं इनको जो है कहा गया था, बल्कि सामान्य रूप से हम भी जो है बापूजी कहा करते हैं पिताश्री को, तो ये सामान्य बात है, इसमें जो है ज़्यादा नहीं है। तो ऐसी कंडीशन के अंदर राष्ट्रपिता जो है नेताजी के द्वारा जो है क्या कहा जाता है, एक प्रकार से जो है कहा जाता है। लेकिन जब आपने प्रश्न पूछ दिया है तो ये ऑथेंटिक रूप से अगर आप राइट टू इंफॉर्मेशन डालें तो ये कड़ी में मैं आपको बता दूँ, भारत सरकार का जो इंफॉर्मेशन सेंटर है वहाँ पर अभी तक जो है राष्ट्रपिता के नाम से किसी को उल्लेखित नहीं किया है। अगर आप इसको जो है राइट टू इंफॉर्मेशन के अंदर डालेंगे तो वो आपको साफ मना कर देंगे कि ऐसा कोई शब्द जो है एक प्रकार से जो है नहीं आ रहा है। चलिए, राष्ट्रपिता फिर भी जो है नेताजी के द्वारा उनको जो है क्या एक प्रकार से जो है कहा गया था। तो my dear friend, हमने जो है चंपारण की जो है बात की थी, यानी कि गांधी जी का, इसे नोट कर लेना, बस इसको थोड़ा सा ध्यान में रख लेना। गांधी जी का जो हिसाब किताब बन रहा है वो चंपारण सत्याग्रह से उनकी यात्रा क्या हो रही, एक प्रकार से जो है स्टार्ट हो रही। अब देखिएगा, अब गांधी जी के द्वारा चंपारण के बाद दूसरा जो है चलते हैं किसकी तरफ, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक की तरफ। अहमदाबाद मिल स्ट्राइक 15 मार्च 1980 को अहमदाबाद में मिल हड़ताल हुई थी। गांधी जी को देखिए ना कि कैसे ये गांधी जी का एक हिसाब किताब रहा होगा। ये गांधी जी किस टाइप के व्यक्तित्व रहे होंगे कि एक आम आदमी से जुड़ते हैं। चंपारण किसके साथ गए, चंपारण गए ये किसके साथ, किसान लोगों के साथ। उनके आंदोलन को लेने के लिए ये कहाँ जा रहे हैं, चंपारण में जा रहे हैं। दूसरी चीज देखिए, खे अहमदाबाद में किसके मिल मिलों के यानी कि मजदूरों के साथ जा रहे हैं, मजदूरों कोई बड़े उसमें ये नहीं जा रहे हैं, बल्कि जो है किसके साथ जा रहे हैं, एक आम लोगों के बीच ये जा रहे हैं। इस कड़ियों को, ये बारीक बारीक कड़ियाँ आपको संघ लोक सेवा आयोग में पकड़नी पड़ेंगी। इसीलिए इतना बड़ा संघ लोक सेवा आयोग होता है कि आपको बड़ी कड़ियों को जो है जरूर क्या करना पड़ेगा, एक प्रकार से जो है ध्यान में रखना पड़ेगा। अब जो है अहमदाबाद मिल स्ट्राइक में देखिए मजदूरों के साथ है। अब जाते क्यों हैं, दरअसल में अहमदाबाद में जो टेक्सटाइल की जो मिल थी, कॉटन टेक्सटाइल की जो मिल थी, उसमें बोनस दिया जाता था मजदूरों को, गौर से समझना, 25% से 35% बढ़ा दिया गया। अब जो है 25% से जो है 35% है, क्योंकि जो है प्लेग फैला हुआ था। कारण देखिए, बोनस कब बढ़ता है, जब जो है कोई चीज हो जाती है, प्लेग फैला था।
अब जो है जब प्लेग फैल गया था तो पहले क्या होता था, जब भी कोई बीमारी टाइप की लगती है या कोई भी आपदा वगैरह अगर आती है तो सरकार एक मदद करती है, एक कंपनी एक हेल्प करती है आपकी कि यार ये बुरा दौर है, कोई आपदा आती है, नहीं आती, डिजास्टर कहीं हो गया, कहीं बाढ़ आ गया, भूकंप आ गया, कि चलो इनको खाने के लिए दो, वित्तीय व्यवस्थाएं इनके लिए जो है क्या करो, एक प्रकार से सुदृढ़ करो। इस टाइप से जो है क्या होती थी कि मिल के जो मालिक थे वो मिल के मालिक जो है क्या कर रहे हैं, एक प्रकार से जो है इनके जो है बोनस को 25% से बढ़ाकर उन्होंने 35% कर दिया। लेकिन 1918 में जो है प्लेग समाप्त हो गया। अब दो मिनट के लिए सोचिए भाई, कोई डिजास्टर आ गया, कोई आपदा अगर आ जाती है, अगर आपदा आ गई है तो बोनस समाप्त हो जाना चाहिए। गलत क्या था? दो मिनट के लिए सोचिए ना। हाँ जी, ये दूसरा सत्याग्रह था अमर शंख, ये फर्स्ट सेकंड सत्याग्रह मूवमेंट है, ये फर्स्ट या सेकंड, सेकंड चल रहा है सर। 1917 में चंपारण सत्याग्रह था, 1915 में वो 17 में चंपारण था, इसीलिए मैंने यहाँ पर जो है 15 मार्च जो है 1918 डाला है। ये सेकंड सत्याग्रह है डियर। अब देखिएगा 25 से 35% था, अब प्लेग हट गया भाई, तो बात खत्म हो गई। भाई जब आपदा नहीं रही तो अब किस बात का बोनस? तो बात तो सही थी। फिर हम सोचते हैं, फिर हम डीप सोचते हैं, फिर हम जो है यूपीएससी के धोरे जाते हैं, उसके करीब जाने की कोशिश करते हैं अहमदाबाद मिल स्ट्राइक में कि यार बात तो सही है कि अब जो है ये समाप्त हो गया तो 25% से 35% इसको भी मिल मालिक समाप्त करते हैं, क्या समस्या आ रही है भाई? क्या दिक्कत दिक्कत पैदा क्या हो रही है? कोई समस्या यहाँ पर हो नहीं रही। लेकिन फिर हमको कड़ियां दिखाई देती हैं। गांधी जी जाते हैं और गांधी जी किसके सपोर्ट करते हैं? गांधी जी जो है मजदूरों का सपोर्ट करते हैं। अब आपको प्राइम फेसिया क्या लग रहा है? तो बात तो सही है ना यार भाई, जब आपदा थी तो हमने आपकी मदद की, जब आपदा नहीं थी तो मदद करने का मतलब ही नहीं होता। लेकिन फिर हम कड़ियों को पकड़ते, फिर हम बारीक कड़ियों को पकड़ते हैं, जिन कड़ियों को जो है लोक सेवा आयोग आर्टिकल 315 हमसे चाहता है कि ये पानी में कितना डूबा हुआ है। ये तो तुम्हें किताब में भी मिल जाएगा, ये तो बात आपकी समझ में आ ही जाएगी कि यार बोनस खत्म हो गया। अभी तक आप सहमति व्यक्त कर रहे होंगे, हाँ यार बात तो सही है भाई, जब मैंने तुम्हारी मदद कर दी, तुम्हें कोई अगर हेल्प कर रहा है तो उसी समय तो करेगा ना वो तुम्हारी हेल्प, जब आप पर कोई डिजास्टर कोई आपदा आ रखी हो, क्योंकि उसका ठेका ले रखे हो तेरे, तुम्हारे लिए हर समय वही करेगा।
ऐसा तो होगा नहीं। तो अब देखिएगा, फिर हम कड़ियों को देखते हैं, अरे क्यों गांधी जी जा रहे हैं? दरअसल में हो क्या रहा है, 1914 से लेकर और 1918 तक चार वर्ष जो है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर लगा हुआ है। वर्ल्ड वॉर अब जब वर्ल्ड वॉर होता है my dear, तो कोई भी देश जो है वॉर नहीं चाहता है। जो बुद्धिमान लोग होते हैं, एक तो जो है ऐसे लोग होते हैं जो बोलते हैं नहीं जी युद्ध कर दो। अरे भाई युद्ध होगा तो इकोनॉमिक कंडीशन कितनी डाउन हो जाएगी, ये सिर्फ बोलने की बातें थोड़ी नहीं है। ये भी तो देखो ना कि इकोनॉमिक कंडीशन कितनी जो है डाउन स्थिति में आ जाएगी। तो वर्ल्ड वॉर होगा तो सारा का सारा जितना बजट होगा वो मूव कर जाएगा किसको, army को, और आम जगह क्या है नौकरी चाकरियां नहीं मिलेंगी। तो फिर हमारी जो है बात क्या आ गई, समझ में आ गई, अरे यार इसी वजह से मजदूर लोग जो है अपना बोनस कितना करवाना चाह रहे थे, 25 से जो है 35% वो क्या करना चाह रहे थे, अपने बोनस को जो है करवाना चाह रहे थे। और गांधी जी ने पहली हंगर स्ट्राइक की। अब गांधी जी ने मजदूरों को बोला कि हंगर स्ट्राइक करो, स्ट्राइक। ये गांधी जी की पहली भूख हड़ताल थी। ये देखिएगा, इस कड़ी को नोट कीजिएगा, भूख हड़ताल कौन सी, पहली। तो पहली भूख हड़ताल जब आएगा तो चंपारण सत्याग्रह मत कर देना my dear. सत्याग्रह मैंने बोल दिया ना कि आप साधक पवित्र होने चाहिए, साधन आपके पवित्र होने चाहिए और साध्य एम आपका पवित्र होना चाहिए। अगर ये चीजें आपके अंदर पवित्र हैं तो आप सत्याग्रही हैं। ये भूख हड़ताल है जो आपको जो है ताकत देती है my dear, ताकत। ये भूख हड़ताल है। अगर आप जो है कुछ चीजें देखते होंगे तो एक होता है व्रत, एक व्रत होता है और एक होता है उपवास। ये देखिए दोनों में एक अंतर होता है। भूख हड़ताल आपको इंटरनल मजबूत करेगी, वो आपसे जो है होगी, इसीलिए बोला जाता है ना उपवास कीजिए। एक व्रत और एक जो है उपवास होती है। अभी आते हैं डियर अनुसुईया सारा भाई। अब ऐसी कंडीशन के अंदर एक व्रत होता है, एक उपवास होता है। व्रत का मतलब क्या होता है? व्रत अखंड समय तक चलता रहेगा और उपवास क्या होता है कि हम सुबह लेते हैं या आज की रात लेंगे और कल खत्म हो जाएगा या परसों खत्म हो जाएगा, वो उपवास होता है जो क्षणिक होता है। तो ये हमें मजबूत कर रहा है। तो भूख हड़ताल जो है हमारे इंटरनल पावर को क्या कर रही है, एक प्रकार से मजबूत कर रही है। तो गांधी जी ने जो है क्या एक प्रकार से जो है भूख हड़ताल, पहली भूख हड़ताल को नोट करना।
और ये कामयाब हुई। गांधी जी ने स्वयं भूख हड़ताल की, मजदूरों को बोला कि आप भूख हड़ताल कीजिए, और भूख हड़ताल जब आप करेंगे तो ऐसी कंडीशन में सरकार उनको, मिल मालिकों को झुकना पड़ा और बोनस उन्होंने 25 से लेकर कहां कर दिया, 35 की तरफ कर दिया। और यहीं पर एक क्वेश्चन और संघ लोक सेवा आयोग पूछता है कि अनुसुईया जो बेन है, अनुसुईया बेन, ये अनुसुईया बेन जो है गांधी जी का सपोर्ट करती हैं, जबकि इनके भाई होते हैं अंबालाल साराभाई, अंबालाल साराभाई, यानी कि बहन तो जो है गांधी जी की भूख हड़ताल का यानी कि अहमदाबाद मिल स्ट्राइक का सपोर्ट कर रही है, लेकिन कौन नहीं कर रहा है, अंबालाल साराभाई, भाई नहीं कर रहे हैं। तो कारण पूछा गया ऐसा क्यों हुआ भाई, भाई कर रहा है बहन नहीं कर रही। तो अंबालाल साराभाई दरअसल में जो है मिल मालिक हैं, ये देखिए ना। और जब वो मिल मालिक हैं तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, डेफिनेटली आप समझ सकते हैं कि मिल मालिक हैं तो वो तो चाहेंगे कि इनका बोनस कम से कम रहे। तो अंबालाल साराभाई की बहन अनुसुईया बेन जो है क्या गांधी जी का सपोर्ट करती है, जबकि अंबालाल साराभाई इसका सपोर्ट नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि वो जो है क्या होते हैं, मिल मालिक जो है एक प्रकार से होते हैं। और ये अंबालाल साराभाई कौन है? 1915 में जो है अंबालाल साराभाई 1916 में 15 में जो है गांधी जी क्या होते हैं, भारत आते हैं। और 1916 में जो है अंबालाल साराभाई की मदद से जो है साबरमती आश्रम की स्थापना की जाती है। साबरमती आश्रम, साबरमती आश्रम। और अंबालाल साराभाई की ये भी आयोग पूछता है कि किसकी मदद से साबरमती आश्रम खोला जाता है, तो अंबालाल साराभाई की मदद से। और क्वेश्चन बताएं, इस साबरमती आश्रम को ही जो है क्या एक प्रकार से स्वराज आश्रम भी कहा जाता है, स्वराज आश्रम। और इसी साबरमती के तट से जो है दांडी यात्रा, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट भी क्या हुआ था, स्टार्ट हुआ था। तो इस तरह से जो है सेकंड जो है सत्याग्रह बोल लीजिए आप, या अहमदाबाद मिल स्ट्राइक थी जिसने गांधी जी को क्या बनाकर रख दिया था, एक प्रकार से जो है एक स्टार बनाकर जो है रख दिया था।
और इसी समय जो है और डीप मैं आपको ले जाता हूं, यहां आपको जो है जितना आपका मन करेगा उतना आपको दिया जाएगा। अनुसुईया बेन, अंबालाल साराभाई को हमने यहाँ जोड़ दिया, स्वराज आश्रम साबरमती को जो है हम कहाँ ले गए, जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था। इसी के अंतर्गत जो है इसको थोड़ा सा नोट कर लीजिए, फिर उसके बाद मैं एक और चीज एटला बताऊंगा आपको कि एटला भी आई थी इसी में, इसको थोड़ा नोट कर लीजिए। अमर शंख जी आ गया समझ में बात। चलिए अब ऐसी कंडीशन के अंतर्गत आप देखिएगा, अब जो है क्या हो गया ये नोट कर लेना आप। मैंने सारा अंबालाल साराभाई साबरमती आश्रम, ये क्वेश्चन सारे आते रहते साबरमती आश्रम, ये मत सोचना साबरमती आश्रम किसने बनाया, वो तुम ही नहीं हो, सब जो जो शामिल होने जाएगा जो वो भी बत, वो भी कर देगा कि साबरमती आश्रम किसका था, गांधी जी का था, लेकिन किसकी मदद से बनाया था, अंबालाल साराभाई की मदद से बनाया था। अब देखिए इसी में जो है अहमदाबाद बाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन, यानी कि textile labour association ATLA, A T L A, note कीजिए। एटला की इसी समय जो है क्या हुई थी, फाउंडेशन रखी थी। बड़ी गरीब बड़ी बारीक सा क्वेश्चन मैं आपसे बात कर रहा हूं। एटला की स्थापना हुई थी। इस एटला की जो स्थापना हुई थी वो अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन, यानी कि ट्रस्टीशिप का सिद्धांत आ गए वहीं पर। ट्रस्टीशिप, ट्रस्टीशिप का सिद्धांत किसके दौरान दिया था, मैंने आपको इसका दर्शन बता दिया था मित्र, जिसने मुझे सुना होगा देखो उसी की समझ में आएगा, नहीं तो फिर बैठकर जो है मुरली बना, बजाना ही हमारा काम रहेगा। ट्रस्टीशिप का मतलब है न्यासधारिता का सिद्धांत। गांधी जी का देखो, जिस दिन हमने आपसे चर्चा की थी उस दिन हमने न्यासधारिता का सिद्धांत बताया था गांधी जी का। अगर किसी को याद है, नहीं है याद तो बताओ हम क्या कर सकते हैं।
हम क्या कर सकते हैं अगर आप जो है क्लास को ज्वाइन नहीं करोगे, अगर आप देखोगे नहीं तो हम क्या कर सकते हैं? जिसने देखा होगा उसकी समझ में न्यासधारिता का सिद्धांत पर हमने लंबी चौड़ी चर्चा की थी आपके साथ, कि ट्रस्टीशिप का सिद्धांत हमने आपसे बोला था, कि गांधी जी के हमने जो सिद्धांत आपसे बताए थे, सत्य और अहिंसा के सिद्धांत, ये कोई सामान्य सिद्धांत नहीं थे। गांधी जी को हमने एक समाज सुधारक कहा था माय डियर, और गांधी जी ने सिद्धांत दूसरों के लिए नहीं बल्कि स्वयं के लिए सिद्धांतों का सृजन किया है माय डियर। स्वयं भी उन्होंने अपने सिद्धांतों को दिए। एक तो मैं दूसरे के लिए बोलूंगा देवीय संयोग के रूप में, जैसे देवीय फॉर्मूला नहीं बनता कि आज उसने कहा जी लगाओ, जैसे हम लोग क्या करते हैं कि एक देवीय रूपरेखा तैयार करते हैं कि जी 8 से 9 बजे तक मैं नाश्ता करूंगा, 9 से 12 में पढ़ूंगा, फिर मैं 1 बजे से पढ़ूंगा, फिर मैं 3 बजे से, यानी कि 20 घंटे का आपने देवीय क्या बना देना है, चार्ट बना दो। और फिर धीरे धीरे 2 या 3 दिन होते हैं वो चार्ट जो है किसमें चले जाता है, खटाई खाने चला जाता है। तो हम ऐसे देवीय संयोग की उसकी बात नहीं करते, देवीय रूपरेखा की बात नहीं करते। वो देवीय रूपरेखा हमारे बस की नहीं होता है। आप सहमत होंगे, डेफिनेटली आप सहमत होंगे हमारी बात। हमने भी बनाए अपने जीवन में कि आज बना दो मैं कि इतने से इतने घंटे में फिजिक्स पढ़ूंगा, इतने से इतने घंटे में मैथ्स पढ़ूंगा, इतने घंटे में ये करूंगा, इतने घंटे में वो करूंगा। पर एक दिन भी बड़ा मुश्किल से चलता है वो प्रोग्राम, उसके बाद वो प्रोग्राम क्या हो जाता है, ठंडा हो जाता है, फिर नया प्रोग्राम बनता है। तो ऐसा देवी संयोग मत बनाइए। 10 घंटे 8 घंटे जितनी कैपेसिटी है, जितना माइंड के अंदर स्टोर हो रहा है, पढ़ना ये नहीं होता कि आप जो है लगे हैं, आपके अंदर कितना ज्यादा स्टोर हो रहा है ये तो देखिए। अब पढ़ हमने सब दिया, स्टोर हमारे अंदर हुआ नहीं। ज्ञान दरअसल में बोला किसे जाता है? अरे घर में तो मुझे भी सब कुछ आ जाता है, ज्ञान उसे बोला जाता है जो एग्जाम हॉल तक माय डियर जाता है। और एग्जाम हॉल तक जाना, जिस एग्जाम पेपर में आप बैठते हो वहां सॉल्व करना ही ज्ञान कहलाता है माय डियर। वो वास्तविक ज्ञान होता है। देवीय फॉर्मूले तो आपको कहीं मिलेंगे, तो उन देवीय रूपरेखा को छोड़ दीजिए और वास्तविकता में आइए, क्योंकि आप संघ लोक सेवा आयोग की तैयारी कर, जो बेमानी नहीं करता है, जो आपसे आपकी वास्तविक कड़ी पूछेगा। तो न्यासधारिता का सिद्धांत का जो मैंने बताया था, सत्य और अहिंसा की मैंने आपसे बात की थी। दूसरा हमने आपसे जो है रामराज की बात की थी तीसरा हमने आपसे स्वराज की बात की थी। चौथा हमने आपके सामने क्या एक प्रकार से जो है विकेंद्रीकरण, डिसेंट्रलाइजेशन की बात की थी। पांचवा हमने आपसे सर्वोदय का सिद्धांत का बात की थी। छठवीं हमने आपसे जो है एक प्रकार से बात की थी कि किस प्रकार से जो है ट्रस्टीशिप न्यासधारी, कि मालिक स्वयं को मालिक न समझे, वास्तविक मालिक तो वो है ना जो निर्माता है। हम आध्यात्मिक स्पिरिचुअल रूप में जब आते हैं तो हमारा जिसने निर्माण किया है, जिस विधाता ने, जिस खुदा ने, जिस अल्लाह ने, जिस नारायण ने या जिस भी शक्ति ने हमारा निर्माण किया है, वो वास्तविक निर्माता है मित्र। तो मालिक स्वयं को मालिक न समझे, वास्तविक मालिक वो है जो निर्माण कर रहे हैं। और यही ट्रस्टीशिप का सिद्धांत था। तो अहमदाबाद मिल स्ट्राइक में जो है ट्रस्टीशिप का सिद्धांत दिया गया था, नोट रखना इसे। ये संघ लोक सेवा आयोग की मैं बड़ी बारीकों को आपके साथ चर्चा कर रहा हूं कि किस टाइप से जो है अहमदाबाद मिल स्ट्राइक को इसके अंदर रखा गया था। तो देन आप देखिए फिर कितना आगे आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो ये चंपारण के एक प्रकार से हमने जो है आपके सामने रखा था कि आपको जो है चंपारण सत्याग्रह के अंतर्गत जो है तमाम चीजों को, वो भाई चंपारण सत्याग्रह के साथ साथ आपको जो है अहमदाबाद मिल स्ट्राइक की तमाम चीजों को कि क्यों किया गया था, क्या कारण था, जब मंथन करेंगे तब है किताब में आपको मिलेगा मजदूर 25 से बढ़ाकर 35 वर्ष उसकी जो है एक 35% उसका क्या कर रहे थे, एक प्रकार से जो है 35% जो है उसका जो बोनस था उसे बढ़ाने की बात कर रहे थे। तो वैसा नहीं, समझिए आप, वो आपसे पूछेगा ये कि कारण क्या था। अब जैसे बालक ने पूछा कि अनुसुईया बेन कौन थी, तो अनुसुईया बेन के बारे में हमने आपको पूरा खोल के रख दिया कि अंबालाल साराभाई की बहन थी। अंबालाल भाई ने सहयोग दिया, बहन ने वो भाई, भाई ने सहयोग नहीं दिया, बहन ने क्यों अनु-, अनुसुईया बहन ने क्यों सहयोग दिया? तो अंबालाल साराभाई स्वयं क्या थे, एक प्रकार से क्या मिल मालिक थे, वो कैसे करते? साबरमती आश्रम के बारे में हमने अंबालाल साराभाई से उसकी कनेक्शन को तोड़ा। स्वराज आश्रम आज तक आपने शायद नहीं सुना होगा कि साबरमती वो आश्रम को जो है स्वराज आश्रम के रूप में भी जो है एक प्रकार से जो है कहा जाता था। ट्रस्टीशिप का सिद्धांत आपने आज तक नहीं सुना होगा। हमने एटला की बात, अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन और न्यासधारिता का सिद्धांत आपको बताया था कि जो मालिक वही है, वहां पर जाकर गांधी जी ने बोला था कि मालिक आप हैं मजदूरों, मिल मालिक मालिक नहीं है। तो ये अहमदाबाद मिल स्ट्राइक थी जिसने जो है एक प्रकार से क्या कर दिया था, एक लेबर एसोसिएशन की उन्होंने जो है बात जो है इसके अंदर कर दी थी। तो हमने अहमदाबाद टेक्सटाइल यानी कि चंपारण सत्याग्रह के दृश्यों को देखिए एक बार फिर से। ये गांधी जी हैं चंपारण के अंतर्गत, देख लीजिएगा। फिर उसके बाद नीचे हम आपको थोड़ा सा और चलेंगे। ये देखिए डाक टिकट की मैंने परसों बात कर ली थी आपको सैटरडे की क्लास के अंदर। ये देखिए गांधी जी का भव्य रूप है, इसके बारे में मैंने आपसे जो है बात कर ली थी। आगे देखिएगा, ये देखिए अहमदाबाद मिल स्ट्राइक की तरफ हमने आपसे जो है इन्फ्लेशन 35% की यहाँ पर जो है लिखा हुआ है, आप नोट भी कर सकते हैं इसके अंदर। ये चीज़ें जो हमने आपसे बात की हैं, ये 35% की ये देखिए बात कर ली कर ली थी आपके। सारा का सारा जितना हमने लिखा हुआ है वो आपको जो है समझ में आ गया होगा। ये जो है ये देखिएगा सारा का सारा वही चीज़ें हमने जो है इसके बारे में जो है एक प्रकार से रख दिया है, आप इसे पढ़ सकते हैं। ये देखिए ये है अहमदाबाद मिल स्ट्राइक की तस्वीरें, ये देखिएगा मजदूर लोग हैं। इन दृश्यों को भी आप जो है देख सकते हैं, उतार सकते हैं, अपने मन में जो है आप धारण इनको जो है कर सकते हैं। ये अहमदाबाद मिल स्ट्राइक की जो है क्या है एक प्रकार से जो है तस्वीर जो है मैंने आपके सामने जो है क्या कर दी। एक प्रकार से जो है मजदूर लोग क्या करे हुए हैं, एक प्रकार से जो है बैठे हुए हैं। ये देखिए अहमदाबाद मिल हड़ताल, ये मजदूर लोग हैं जो इस समय जो है बातचीत कर रहे हैं कि किस प्रकार से जो है आंदोलन को। ये देखिए तस्वीरों में जो है भूख हड़ताल ये लोग जो है क्या कर रहे हैं, एक प्रकार से जो है करने की कोशिश कर रहे हैं। तो दूसरा जो स्ट्राइक थी वो जो है एक प्रकार से कौन सी थी, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक जो है एक प्रकार से जो है यहाँ पर जो है शुरू हो जाया करती है। अब चलते हैं कहाँ की तरफ, बिहार हम चले गए चंपारण की तरफ। उसके बाद जो है बिहार के बाद जो है हम लोग जो है कहाँ की तरफ निकल गए, एक प्रकार से जो है अहमदाबाद मिल स्ट्राइक की तरफ चले गए। अब नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, कहाँ की तरफ, Kheda की तरफ, Kheda सत्याग्रह। Kheda सत्याग्रह की देखिए, अब देखिए Kheda सत्याग्रह में ये देखिएगा, ये Kheda सत्याग्रह में अभी आपको जो है पहले हल्के से इन चित्रों पर आप सरसरी निगाह डालिए। ये देखिएगा ये वाला पोर्शन, दो चित्र हमने लिए हैं, ये देखिएगा गांधी जी हैं चल रहे हैं, ये देखिएगा। अब देखिएगा Kheda सत्याग्रह, Kheda सत्याग्रह, ये Kheda भी गुजरात में पड़ता है। Kheda 22 मार्च को लिख रहा हूं मैं यहां, Kheda 22 मार्च 1918, ये गुजरात का है। 22 मार्च 1918 ये जो है गुजरात का है। अब ऐसी कंडीशन के अंतर्गत जो Kheda का जो सत्याग्रह है, उस सत्याग्रह के अंतर्गत क्या था, तो परेशानी को पैदा करना। परसों मैंने आपसे एक ही चीज बोली थी कि सबसे पहले कारण को जानना, फिर समाधान मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। कारण ही समझ में नहीं आएगा तो समाधान कहां से समझ में आएगा। Kheda सत्याग्रह देखिए, गुजरात में पढ़ रहा है, छोटी छोटी चीजों को देखिए, फटाक से पूछेगा वो कहाँ पढ़ता है। हम लोग जो है पूरा Kheda पढ़कर घर में बैठ जाएंगे, पता ही नहीं चलेगा कि गुजरात पढ़ कहाँ रहा है। अब Kheda सत्याग्रह में जो है गुजरात में क्या हुआ कि दरअसल में एक जो है कौन कोड चलता है, कोड जिसे बोलते हैं फेमाइन कोड था ये, फेमाइन यानी कि हिंदी में इसे बोलते हैं अकाल संहिता, अकाल संहिता। ये संहिता शब्द को सुनना पॉलिटी में आजकल अगर आप उत्तराखंड की धरती पर होंगे या फिर जो है नहीं भी होंगे उत्तराखंड की धरती पर, तो ऐसी कंडीशन के अंतर्गत जो है क्या होगा, एक प्रकार से इस चीज को देखना कि जो अकाल संहिता थी, एक संहिता जो है सिविल कोड होती है, आपने सुना होगा शायद इसके बारे में, आजकल चर्चा चल रही है सिविल कोड की। उत्तराखंड जो है विधानसभा में परसों तक जो है क्या एक प्रकार से क्या चल रहा था आपका विधानसभा का सम्मेलन चल रहा, उसमें भी ये चर्चा आई कि क्यों ना यार सिविल कोड को यहां पर जो है क्या किया जाए, स्थापित किया जाए। सिविल कोड क्या होता है, एक समान नागरिकता की बात की गई है डायरेक्टिव प्रिंसिपल में। वहां जोड़ रहा हूं मैं, कहां से लेकर कहां जा रहा हूं मैं आपको, क्योंकि चक्रव्यूह एक तरफ से नहीं रचा जाएगा, चक्रव्यूह को चारों तरफ से रचना पड़ेगा, तब जाकर चक्रव्यूह चलेगा, अदरवाइज चक्रव्यूह नहीं चलेगा डियर। पूरा का पूरा आपको समझना पड़ेगा। Uniform सिविल कोड में जो है अंतर्गत uniform सिविल कोड का होता क्या है, uniform जो सिविल कोड होता है उसमें किसी धर्म को लेकर जो है एक ही कानून रहेगा पूरे भारत में, चाहे उसका रिलीजन कोई भी है, uniform जो है सिविल कोड ही उसमें होगा, चाहे ये किसी धर्म का भी है, इसके पास जो है समान नागरिक संहिता होनी चाहिए, क्योंकि जो सिटीजन है उसमें वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, जैसे पहले क्या होता था कि डाइवोर्स के केस होते थे जो हिंदुओं के लिए कई साल लग जाते थे, मुस्लिमों के लिए जो है क्या होता था कि तीन बार तलाक बोलो और उनका वो हो जाता है। uniform सिविल कोड की तरह जो है उसमें भी संशोधन किया गया कि भाई नहीं, अब नहीं दे सकता है कोई, ऐसा तुरंत जो है उसका वर्क नहीं हो सकता है। तो इस टाइप से जो है संहिता बनती है, कोड जो सिविल कोड है, uniform जो जो सिविल कोड है जिसकी आप चर्चा करेंगे, अगर आप करंट अफेयर्स भी पढ़ रहे होंगे तो उसमें uniform सिविल कोड को भी आजकल ध्यान में रखना। मैं खासकर nda और cds वाला हूँ, वो nda नहीं लेकिन असिस्टेंट कमांडेंट की जो तैयारी कर रहे हैं कुछ बच्चे हमारे पास असिस्टेंट कमांडेंट वाले हैं, वो बोल रहे थे कि सर ऐसे वगैरह का हमें इसमें प्रिपरेशन करनी है, तो वो uniform सिविल कोड को पढ़कर जरूर जाना कि वहाँ आपको जो है कहीं ना कहीं आएगा uniform सिविल कोड। मैं लिख देता हूँ uniform सिविल कोड यानी कि समान नागरिक संहिता, समान नागरिक। तो ये कानूनों का एक कोड होता है जैसे uniform सिविल कोड के नाम से। तो यहां पर क्या था, Kheda में जो है फेमाइन था, यहां पर अकाल पड़ा और अकाल कोड की जो किताब लिखी गई है उस किताब में लिखा गया है कि अगर अकाल हो, अगर अकाल पड़े किसी भी क्षेत्र में, किसी भी क्षेत्र में, तो वहां पर क्या नहीं होगा, टैक्स नहीं देना पड़ेगा, देना पड़ेगा। लेकिन समस्या ये हो गई कि यार अधिकारी लोग जबरदस्ती जो है टैक्स को ले रहे हैं। अब जब अधिकारी लोग जबरदस्ती टैक्स को ले रहे हैं तो आंदोलन तो होना ही होना है भाई। अब आंदोलन करेगा कौन? तब तक गांधी जी के दोनों सत्याग्रह, जो अहमदाबाद मिल स्ट्राइक वाला था और दूसरा कौन सा, Kheda सत्याग्रह था, ये दोनों एकदम से बूम अवस्था में आ गए, टॉप की जो है अच्छी स्थिति के अंतर्गत ये आ चुके हैं। तो जब ये अच्छी स्थिति में आ गए, कामयाबी मिली, तो गांधी जी की फेम और भी ज्यादा बढ़ गई। अब फेम बढ़ गई तो बुलाया गया किसको, गांधी जी को बुलाया गया। और गांधी जी को जब बुलाया गया तो गांधी जी को बोला गया कि साहब ये तो ऐसी ऐसी जो है कोड में ऐसा लिखा गया। गांधी जी ने भी देखा, हाँ यार, उन्होंने कहा तो फेमाइन जो कोड, फेमाइन जो कोड है, जो अकाल संहिता है, उस अकाल संहिता में ये तो जो है निश्चित तौर से लिखा गया है कि जो किसान जो है क्या इन अकाल से पीड़ित हैं उनसे जो है टैक्स नहीं लिया जाएगा, ऐसा लिखा था। तो गांधी जी अब क्या करते हैं, सत्याग्रह करते। एक चीज नोट करना मेरे फ्रेंड, एक चीज नोट करना, अगर पहला ह्यूज मास सत्याग्रह आएगा, विशाल जो है नागरिक सत्याग्रह आएगा गांधी जी का, क्या बोल रहा हूं, मास सत्याग्रह अगर आएगा, ह्यूज आएगा या मास जो है क्या आएगा, सत्याग्रह आएगा पहला, तो चंपारण मत करना भूल कर भी। हालांकि जो है चंपारण सत्याग्रह पहला सत्याग्रह था, कोई समस्या नहीं, चंपारण सत्याग्रह पहला सत्याग्रह था, लेकिन इतना जरूर ध्यान में रखना कि चंपारण सत्याग्रह एक सामान्य सा सत्याग्रह था, लेकिन Kheda का जो सत्याग्रह था वो मास सत्याग्रह था मेरे मित्र, यानी कि जो लोगों का सत्याग्रह यूपीएससी ने यूं घुमा कर रख दिया बस। और लड़के क्या करके आ गए, उन्होंने कहा जी पहला पहला मास सत्याग्रह आया और लड़के खुश, लड़कों ने जो है क्या कर दिया, चंपारण सत्याग्रह कर दिया, और घर में आकर जोड़ गए कि हमारा तो ये क्वेश्चन सही है जी। अरे नहीं बाबू, इतना नहीं डाउट करना हमेशा संघ लोक सेवा आयोग पर। अगर आप डाउट नहीं करोगे और सीधा भोलेपन में चले जाओगे तो जितना भोला है, ऐसा नहीं है यूपीएससी नहीं है भोला, लेकिन कई बार जो है भोलापन लूट लेता है, आप अच्छी तरह जानते हो। तो वो आपको लालच देकर फंसा दिया। उसने कहा जी पहला सत्याग्रह कौन सा था, आपने भी धड़ाम से क्या मार दिया, चंपारण सत्याग्रह मार दिया। और जब चंपारण सत्याग्रह आपने मार दिया my dear, तो क्या हो गया, क्वेश्चन गलत हो गया, क्योंकि बड़ा जिसमें मानवों का जो ज्यादा से ज्यादा जिसमें ह्यूमन बीइंग था वो कौन सा था, Kheda सत्याग्रह था my dear. और जो Kheda सत्याग्रह था उस सत्याग्रह के अंतर्गत आप जानते हो कि ये जो है सत्याग्रह भी गांधी जी का क्या हो गया, कामयाब हो गया। सरकार ने बोला कि जो व्यक्ति जो है देने में सक्षम नहीं है, जो व्यक्ति देने में सक्षम नहीं है वो ना दे, लेकिन जो देने में सक्षम है, किसको, टैक्स को देने में जो सक्षम है वो जो है क्या कर सकता है, जरूर जो है क्या उसे जो है टैक्स जो है देना पड़ेगा। और गांधी जी का ये सत्याग्रह भी क्या हो जाता है, एक प्रकार से जो है, एक प्रकार से क्या हो गया, सफलता का सीढ़ी जो है चढ़ पड़ा। अब मैं आपको संघ लोक सेवा आयोग के साथ पूछता हूं, हमने चंपारण में नरहरि पारेख का नाम लिया, महजरुल हक का नाम लिया, राजेंद्र प्रसाद का नाम लिया, वो क्वेश्चन वहां तक नहीं। मॉडर्न इंडिया की एक और खासियत, यहाँ नाम बड़े कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, यहाँ फुतूत सलातीन नहीं है, यहाँ मुंतखब उल लुबाब जैसे शब्द नहीं जो एन मिडवल में चलते हैं, या शिल्पाधिकारकम वगैरह तमिल साहित्य में चलते हैं, वैसे नाम नहीं है my dear. यहाँ यहाँ सामान्य से नाम आपको मिलेंगे।
तो यहाँ पूछ रहे हो कि Kheda सत्याग्रह में कौन-कौन से गांधी जी के साथ थे, तो याद करना ये जो है गांधी जी के साथ थे। कौन? इन तीनों का नाम याद रखना, आपका गेम निकल जाएगा। सरदार वल्लभ भाई पटेल, वल्लभ भाई पटेल, पटेल, विट्ठल भाई पटेल, विट्ठल भाई पटेल, और तीसरे इंदुलाल याग्निक। याग्निक। ये तीनों लोग जो है किसके साथ सम्मिलित हैं? सरदार पटेल के साथ, जो किसके, गांधी जी के साथ ये क्या है, एक प्रकार से जो है सम्मिलित है। तो इस टाइप से Kheda सत्याग्रह भी सफल रहा और गांधी जी बन गए क्या, महात्मा गांधी स्टार बन गए। और जब वो स्टार बन गए my dear, तो ऐसी स्थिति में जो है अब गांधी जी क्या करेंगे, नॉन कॉपरेशन, असहयोग आंदोलन को जो है वो स्टार्ट करेंगे। थोड़ा सा इसे नोट कीजिए, फिर मैं आपको इसमें एक आध चीजें और बताता हूं कि किस किस टाइप से जो है एक प्रकार से और क्वेश्चन इसमें जो है बनेगा। थोड़ा सा नोट कर लीजिए इस चीज को, आपको आनंद आना चाहिए। सरल भाव में नाम याद कीजिए। देखो मुझे भी तो है ना, मत रखिए ना औरों के नाम याद। कौन बोला तुम्हें मित्रों के नाम याद रखना? वो तो जिस दिन वो मेरे मित्र जो है, जिस दिन जब जो है चांद निकलता है ना चांद, तो फिर बताने की जरूरत नहीं होती कि चांद निकल रहा है, ऊपर देखो, वो खुद ब खुद दिखाई देता है। जिस दिन आप कामयाबी के शिखर पर पहुंचोगे ना, उस दिन स्वयं आप सबको जो है पता चल जाएगा कि चांद निकल चुका है। तो आप उसकी जो है बिल्कुल भी क्या ना करें, चिंता ना करें। अब देखिएगा, इनके नाम आप जो है याद कर सकते हैं। तो तीनों मैंने आपसे जो है क्या कर दी थी, एक प्रकार से जो है बात कर कर जो है रख दी थी। अब देखो चंपारण सत्याग्रह में आपको जो है एक दो चीजों को ध्यान में रखना पड़ेगा। एक तो वहां सबके नाम याद कीजिए, इंदुलाल याग्निक वगैरह जो है जिनके नाम है सबके नाम को आपको लर्न करना पड़ेगा। यहां देखिए थोड़ा सा, ये देखिए, ये सारे के सारे गांधी जी के जो है किसमें है, एक प्रकार से, अ, Kheda सत्याग्रह में जा रहे हैं। ये इंदुलाल याग्निक है, ये वाली। चलिए अब देखो एक क्वेश्चन यहां पर और कड़ी में आपको बता देता हूं, फिर इस टॉपिक जो है हमारा क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। मैंने यहां पर जो है गांधी जी के तीन सत्याग्रह लिखे थे। पहला जो सत्याग्रह मैंने लिखा था वो लिखा था चंपारण सत्याग्रह।
पहला सत्याग्रह था कौन सा? चंपारण। चंपारण, इसकी डेट को ध्यान में रखिए 1917 फ्लैट। दूसरा मैंने सत्याग्रह लिखा था Ahmedabad mill strike, mill strike. मैं आपको एक चीज बताना चाह, यहां मैंने डेट लिखी थी इसकी, याद है? बिल्कुल याद है, देख लो 1918। और तीसरा मैंने लिखा था यहां Kheda, Kheda सत्याग्रह, और यहां लिखा था 22 मार्च 1900। आपने दिमाग लगाया कि यार सर एक चीज है, ऊपर आपने डेट नहीं लिखी, नीचे लिख दी डेट। दरअसल में इसका क्रम आता है। जब आप ऊपर गांधी इरविन पैक्ट पर चलेंगे, वहां से वहां चलेंगे, तो then आपकी समझ में आने लग जाएगा, अरे यार ये डेट दरअसल में क्यों लिख रहे हैं, ये भी 1918 है, 1918, ये भी जो है 1918 है। तो जब ये 1918 है तो आप यहाँ कंफ्यूज करेंगे। मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मैं स्वयं व्यक्तिगत अनुभवों से जो है गुजरा हूं, और व्यक्तिगत अनुभव मेरे क्या कह रहे हैं, व्यक्तिगत अनुभव मेरे यही कहते हैं कि यार जैसे जैसे हम 5 मार्च गांधी इरविन में पहुंचेंगे, दिसंबर के महीने राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की तरफ मूव करेंगे, उसके अलावा हम जो है क्या एक प्रकार से जो है first round table conference, second round table conference, third round table conference, उसके बाद जो है कहाँ हमारा जो है 1935 का एक्ट आया, प्रांतीय चुनाव हुए, पूना पैक्ट आया, मैकडोनाल्ड अवार्ड आया, उसके अलावा जो है क्या ये क्या बोलते हैं इसका नाम, 1942 का जो है quit India movement, Rajagopalachari formula, Shimla conference, ये खिचड़ी सी पक जाती है, कोई समस्या नहीं, धीरे धीरे अलग करेंगे उसे भी, लेकिन थोड़ा खिचड़ी पक जाती है। तो यहाँ आते आते हम इसको भूल जाते हैं यार कि पहले Kheda हुआ कि अहमदाबाद हुआ। बस जैसे ही ये चीज हमने एक दो बार गलत की, हमने सोचा कि अब इसकी डेट पर हमें काम करना पड़ेगा, इसीलिए हमने 15 मार्च की डेट जो है इसमें लिखी और 22 मार्च को Kheda लिखा, क्योंकि सीरीज आती है ना मिलाने के लिए कि इसे क्रम से लगाइए 1 2 3 और एक घटना और दे देगा 4, 2 3 1 और 4 दे देगा, 1 2 4 और 3 दे देगा।
One two one three four two दे देगा। तो यहाँ जो है जब बहुत सारा हमारे पास जब सिलेबस बन कर रह जाता है तो ऐसी कंडीशन में हम ये गलतियाँ कर देते हैं। आता देखो सब है, इतनी मेहनत से हमने जो है पूरे के पूरे जो है दो क्लासें इसके अंदर अपनी खपाई हैं और पता चला कि चूर्ण जैसा क्वेश्चन ही हम गलत करके आए, तो फिर जो है बड़ा दुख सा हमारे अंदर क्या रहेगा, एक प्रकार से जो है सम्मिलित रहेगा। तो इस वजह से मैंने इन डेटों को जो है रखा है। तो आप जो है इन इन अहमदाबाद मिल हड़ताल, Kheda सत्याग्रह, ट्रस्टीशिप को समझिएगा, चंपारण में क्या हुआ था, पाँच या दस मिनट, अब तो आप पिरामिड बनाना सीख ही गए होंगे कि यार अगर हमने जो है एक घंटे तक अगर सर के साथ चर्चा में भाग लिया है तो कुछ ना कुछ तो मिला है। अब आपसे कोई अगर आपने मेरे को गंभीरता से इस दौरान सुना होगा, इस एक घंटे में अगर आपने मुझे गंभीरता से अगर जो है सुनने की कवायद की होगी, तो मैं बोल रहा हूं कि आप जो है मुझसे भी ज़्यादा इसमें जो है एक घंटे, मैंने तो एक घंटे बोला, अगर आपने गंभीरता से मुझे सुना होगा तो आप जो है एक घंटे से ज़्यादा भी इसके अंदर बोल सकते हैं। लेकिन यहाँ ईमानदारी का छवि आपको दिखानी पड़ेगी, सुनना तो पड़ेगा और पहले से मन को बना कर रखिएगा मुझे आज ये कुछ नया सीखना है। आज का दिन अगर जन्म ले लिया है तो मैंने कुछ आज नया सीखना है, चाहे कुछ भी मैं सीखूं, लेकिन मुझे क्या है नया सीखना है। कल चंपारण सीखे, आज Kheda सीख लिया, कल के दिन हमारे साथ भी तो हो सकता है ना यार। ये आपदा किसने देखी, कल के दिन हमारे गांव में आ सकती है। तो अगर हमने Kheda सत्याग्रह पढ़ा है तो हम बता सकते हैं वहां पर लोगों को, देखो जी गांधी जी ने ऐसा किया था, हमें भी ऐसा करना चाहिए। देखो जी अहमदाबाद में मजदूरों ने ऐसा काम किया था, ये हुआ था, तो हम उसको बता सकते हैं। तो इन गांधी जी के इन प्रयासों को आज की नीतियों में आपको जो है क्या करना पड़ेगा, एक प्रकार से डालना पड़ेगा। ये मत, ये मत सोचना यार हम Kheda क्यों पढ़े, अरे इसलिए पढ़ो Kheda को क्योंकि आज आपको जरूरत पड़ सकती है। क्या चंपारण नहीं पढ़ सकता? क्या किसान नहीं है? क्या अहमदाबाद की तरह मजदूर नहीं है? कल के दिन आप अधिकारी बनेंगे, कुछ भी बनेंगे, तो क्या आपको टकराना नहीं पड़ेगा? तो my dear आपको जो है टकराना जरूर पड़ेगा। तो इन स्थितियों को आपको जो है बेहतर ढंग से क्या करना पड़ेगा, एक प्रकार से जो है धारण करना पड़ेगा। कल से हम जो चर्चा करेंगे वो चर्चा हमारी जो है एक नया युग सा शुरू होगा।
वो नया युग हमारा जो शुरू होगा उसे बोलते हैं नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, असहयोग आंदोलन। उसमें हम रॉलेट एक्ट की चर्चा करेंगे, कारणों को पहले अभी इसलिए सुन लीजिए, टेंशन मत लीजिए, बस रॉलेट एक्ट की चर्चा करेंगे, जलियांवाला बाग मैसेक्री हत्याकांड की बात करेंगे, पंजाब में मार्शल लॉ कैसे लगा उसकी चर्चा करेंगे, हंटर कमेटी की हम जो है चर्चा करेंगे कि उसने लीपा पोती का काम किया, तहकीकात कमेटी की हम जो है फेलियर को ध्यान में रखेंगे, और गांधी जी का सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहेगा कि तुम्हारे घर के आंदोलन को जो है अपने आंदोलन से जोड़ देते, यानी कि खिलाफत आंदोलन को जो है वो क्या करेंगे, एक प्रकार से इसके अंदर लाएंगे, और then शुरू होगा क्या, असहयोग आंदोलन। और गांधी जी अभी तक जो है राजभक्त हैं, अब जो है नई जो आएगी उनकी वो राजद्रोही के रूप में जो है क्या होंगे, एक प्रकार से जो है सम्मिलित होंगे। एक गुस्से वाला, अभी तक प्यार आप देख रहे हो किसका, गांधी जी का, अब थोड़ा सा जो है उनका क्या देखोगे, क्रोध भी आप जो है हल्का फुल्का जो है हमारे साथ देखोगे। तो लगातार बने रहिए, आपको फायदा जरूर होगा। तो आज इतना ही इसको क्लास को रखते हैं। आपका दिन मंगलमय हो।